जोहार झारखंड, उड़ान क्लासेस के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हर रोज की तरह झारखंड राज्य से संबंधित सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए झारखंड सामान्य ज्ञान प्रश्नावली शुरू कर रहे हैं। इस सीरीज में हम हर दिन आपके लिए हेवी कंटेंट व बेहतर एक्सप्लेनेशन के साथ आपके साथ बने रहेंगे। तो शुरू करते हैं आज के प्रश्नों की सीरीज।
जोहार। आज के प्रश्नावली सीरीज पिछले JPSC में पूछे गए प्रश्नों पर आधारित है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सीरीज। ये रहा आज का पहला प्रश्न। दुमका का हिजला मेला किस नदी के किनारे लगता है? मयूराक्षी, दामोदर, बराकर, सोनरेखा। आंसर है ए मयूराक्षी। आइए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के बारे में जानकारी लेते हैं। मयूराक्षी नदी को और किस नाम से जाना जाता है? तो मोर नदी के नाम से जाना जाता है, जो त्रिकुट पहाड़ी यानी देवघर में स्थित है। और दामोदर जो है आपका टोरी लातेहार से निकलती है। उसी प्रकार बराकर नदी जो छोटा नागपुर का पठार से निकलती है और स्वर्णरेखा जो नगरी रांची से निकलती है। आइए चलते हैं, हिजला मेला क्यों मनाया जाता है? तो 3 फरवरी 1890 ईस्वी को तत्कालीन अंग्रेज जिला अधिकारी जॉन रॉबर्ट कोस्टेज के साथ उसी समय हिजला मेला का शुरुआत किया गया था। अगला पॉइंट है, एक मान्यता यह भी है कि स्थानीय गांव हिजला के आधार पर हिजला मेला का <clears throat> नामकरण किया गया है। झारखंड सरकार ने 2008 ईस्वी में इसे महोत्सव के रूप में मनाने का निर्णय लिया और फैसला लिया गया। उसके बाद 2015 ईस्वी में इसको राजकीय मेला का दर्जा प्रदान किया गया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। झारखंड में आदिवासियों के फूलों का त्यौहार का नाम क्या है? ऑप्शन टुसु, बाहा, सरहुल, कर्मा। आंसर है सी सरहुल। चलिए इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट को समझते हैं। टुसु क्यों मनाया जाता है, क्या इसका महत्व है? तो टुसु सूर्य पूजा से संबंधित है। यह मकर संक्रांति के दिन मनाया जाता है। तथा बाहा यह फागुन के महीनों में शुद्ध जल से होली खेला जाता है इसमें, जो संथाल लोग मनाते हैं इसे। और सरहुल यह चैत्र माह में मनाया जाता है, जो शुक्ल पक्ष के तृतीया को मनाया जाता है। आइए समझते हैं कर्मा के बारे में। यह कर्म की जीवन की प्रधानता को बताता है और यह पर्व हिंदू के भाइयों के द्वारा मनाया जाता है और भाई बहन के प्रेम को यह दर्शाता है कर्मा पूजा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। शासक पूरनमल के द्वारा निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण करवाया गया है? रांची स्थित जगन्नाथ मंदिर, देवघर स्थित शिव मंदिर, रांची स्थित पहाड़ी मंदिर, इटखोरी स्थित भद्रकाली मंदिर।
आंसर है बी देवघर स्थित शिव मंदिर। रांची में स्थित जो है जगन्नाथ मंदिर, उसका निर्माण 1691 ईस्वी में ठाकुर यानी सहदेव ने करवाया था। और भद्रकाली मंदिर ये 5वीं से 6ठी शताब्दी में पाल काल में किया गया था। इसमें 1008 छोटे छोटे शिवलिंग बनाए गए हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आंजन धाम झारखंड के किस जिले में है? ऑप्शन गुमला, गढ़वा, गिरिडीह और गोड्डा। आंसर है ए गुमला। गुमला में ही हनुमान जी का जन्म स्थल माना जाता है और यहाँ पे अंजना की मूर्ति स्थापित किया गया है। ये रहा आपका अगला प्रश्न। खोरठा संकलनों का प्रकाशन मेघदूत नाम से किस रचनाकार ने किया है? ऑप्शन भुवनेश्वर दत्त शर्मा व्याकुल, ए.के. झा, नरेश प्रसाद सिंह, श्रीनिवास पानूरी। इसका आंसर है डी श्रीनिवास पानूरी। ये रहा आपका अगला प्रश्न। मुंडा परंपरा का रिजगढ़ किस स्थल से संबंधित है? रोहतासगढ़, बिजनगढ़, पालीगढ़ और राजगीर। आंसर है डी राजगीर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन आदिम जनजाति है? कंवर, कोरा, करमाली और कोरवा। इसका आंसर है डी कोरवा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अंडी और ओपर तिपी नाम से प्रचलित विभाग किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? हो, पहाड़िया, मुंडा और उरांव। आंसर है ए उरांव। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। गायब होता हुआ देश उपन्यास के लेखक है? निर्मला पुतुल, रजत वर्मा, श्रवण कुमार गोस्वामी और रणेंद्र। आंसर है डी रणेंद्र। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। कोचे कड़वा नाटक के रचनाकार है? सोलेमान मुर्मू, नारायण सोरेन, पंचानन मार्डी, रघुनाथ मुर्मू। आंसर है ए सोलेमान मुर्मू। और रघुनाथ मुर्मू ने एक संथाली साहित्य लिखा है जिसका नाम है बिंदु चांदन। आपका अगला प्रश्न, खेरवाल बांसो धर्म पुथी के रचयिता है? Father Peter Lal Ekka, Stephen Hikkim Murmu, Manjhi Ramdas Tudu, Doman Hansda. इसका आंसर है सी मांझी रामदास टुडू। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आदि धर्म पुस्तक के रचनाकार है?
रघुनाथ मुर्मू, गुरबचन सिंह, रामदयाल मुंडा, निर्मल मिंज। इसका आंसर है सी, रामदयाल मुंडा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। संथाली का प्रथम छोटी कहानी का संग्रह था। हैंडमावक अटो, कुकमू, महिला चेचेतदाई और समीर। इसका आंसर है बी, कुकमू। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लांगड़े क्या है? वाद्य यंत्र, एक प्रकार का नृत्य, जादू का प्रकार और डी ऑप्शन है ए एवं सी दोनों। इसका आंसर है बी, एक प्रकार का यह नृत्य है जो संथाली जनजाति द्वारा नृत्य किया जाता है और यह किसी भी खुशी या उत्सव द्वारा मनाया जाता है। अब बढ़ते हैं अगले और अंतिम प्रश्न पर। कजली कब गाया जाता है? रबी फसल के समय, होली में, वर्षा ऋतु में और चैत्र माह में। इसका आंसर है सी, वर्षा ऋतु में। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जोहार।
हमारे वीडियोज आपको कैसा लगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव शेयर करें। अगर आपको हमारा यह काम पसंद आता है तो चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए एक छोटा सा मुहिम झारखंड के विकास की ओर। जोहार झारखंड।